गुड मॉर्निंग बच्चों, आज हम आपकी पुस्तक का पाठ नंबर ग्यारह, RAMBHARATYOH MELANAM पढ़ाएंगे। इसमें भगवान राम का उनके भाई भरत से मिलने के बारे में बताया गया है। इस समय भगवान राम चौदह वर्ष के वनवास में जंगल में रह रहे थे और उनके भाई भरत उनसे मिलने के लिए आए थे। भरतः भो तात सुमंत्र कुमार अयम अस्मि। भरत कहते हैं हे तात, तो सुमंत्र कहते हैं कुमार यह हैं। भरतः क्व तत्र भवान मम आर्यः राम। भरत कहते हैं मेरे पूजनीय राम कहाँ हैं? मेरे पूजनीय अर्थात उनके भाई राम कहाँ हैं? सुमंत, फिर सुमंत कहते हैं कुमार एतस्मिन् एव आश्रमे रामः सीता लक्ष्मणश्च स्थिता। सुमंत कहते हैं कि हे कुमार, इसी आश्रम में राम, सीता और लक्ष्मण रहते हैं। अब भरत कहते हैं भो तात निवेदयताम निवेदयताम। तो भरत क्या कहते हैं? हे तात, उनको सूचित किया जाए, जाकर उनको सूचित किया जाए। सुमंत कुमार किमिति निवेदयत। तो सुमंत कहते हैं कि हे कुमार, हमें क्या सूचित करना है? भरत राज्य लुब्धाय कैकेय्याः पुत्रः भरतः प्राप्तः इति। तो भरत कहते हैं राज्य लोभी कैकेयी का पुत्र भरत आया है, यही आपको कहना है। राम सर्वथा न अयम अबान्धवस्य स्वसंयोगः क्लेदयतीव मे हृदयम। राम कहते हैं सब प्रकार से यह अपरिचित के स्वर का संयोग नहीं है, अर्थात मुझे नहीं लगता कि ये किसी अपरिचित की आवाज़ है। क्लेदयतीव मे हृदयम, मेरे मेरे हृदय को आर्द्र कर रहा है, मेरे हृदय को हिला रहा है। वत्स लक्ष्मण जरा देखो तो। तो ये कौन कह रहे हैं? ये राजा राम कह रहे हैं। लक्ष्मणः यद आज्ञापयति आर्य, तो लक्ष्मण कहते हैं जो आज्ञा आर्य परिक्रामति और घूमते हैं। एहि एहि इक्ष्वाकु कुमार स्वागतम।
तो लक्ष्मण क्या कहते हैं? आओ आओ, इक्ष्वाकु कुमार आपका स्वागत है। भरत भरत क्या कहते हैं? अनुगृहीतो अस्मि, मैं बहुत अनुग्रहित हुआ हूँ। लक्ष्मण लक्ष्मण बाढ़म उपेत्य जयतु आर्य। तब लक्ष्मण कहते हैं, बहुत अच्छा। और पास जाकर कहते हैं, आर्य की जय हो। अयम ते दयितो भ्राता, भरतो भ्रातृवत्सलः। यह तुम्हारा प्रिय भाई भरत, भाई से स्नेह रखने वाला है। कौन है ये? ये तुम्हारा प्रिय भाई है जो अपना भाई का नाम क्या है? भरत, जो अपने भाई से प्रेम करने वाला है। संक्रांत यत्र ते रूपम आदर्श इव तिष्ठति, जिसमें तुम्हारी छवि दर्पण की भांति प्रतिबिंबित रहती है, अर्थात जो तुम्हारी परछाई के मात्र स्वरूप है। सीता, अब सीता कहती हैं, आर्य पुत्र किम भरतः आगतः? सीता कहती हैं, आर्यपुत्र क्या भरत आ गए हैं? राम राम कहते हैं, सुकृत्य शीघ्रम प्रवेशयताम कुमारः। सुकृत्य कुमार को शीघ्र ही प्रवेश कराया जाए। सीता स्वयं गच्छतु, और फिर ऐसा सीता उसे लेने, उन्हें लेने स्वयं ही जाती हैं। सीता, यद आर्यपुत्र आज्ञा आज्ञापयति, जो आर्यपुत्र की आज्ञा हो। उत्थाय परिक्रामति, जो आर्यपुत्र आज्ञा दें ऐसा कहकर वो उठकर घूम जाती हैं। भरतः आर्य अभिवादये भरतो अहम अस्मि। भरत कहते हैं, आर्य, मैं भरत आपका अभिवादन करता हूँ अर्थात स्वागत करता हूँ। सीता, चिरंजीव जी, जीव, चिरं, चिरम जीव। सीता कहती हैं, चिरकाल तक जीवित रहो। एही वत्स भ्रातृ मनोरथम पूरय। आओ वत्स, भाई का मनोरथ पूरा करो। भरतः राम, रामम उपगम्य। भरत राम के पास आकर आर्य अभिवादय, मैं आपका अभिवादन करता हूँ। भरतो अहम अस्मि, और मैं कौन हूँ? मैं भरत हूँ। राम सहर्षम, सहर्षम मतलब खुशी से। स्वस्ति आयुष्मान भव, कल्याण हो और आयुष्मान हो। सुविपुलेन भुजद्वयेन माम आलिंगम।
दोनों विशाल भुजाओं से मुझे आलिंगन करो। अपनी विशाल भुजाओं से मुझे आलिंगन करो। भरत, अनुगृहीतो अस्मि प्रसीदतु आर्य। अनुग्रहित हूँ, आर्य आप कृपा करें। सुमंत्र, अथेदानीम अभिषेकोदकम क्व तिष्ठतु। सुमंत्र कहते हैं, इसके पश्चात अभिषेक का जल कहाँ रखा जाए? रामः, यत्र मे मात्रा अभिहितम तत्र तावत् तिष्ठतु। राम कहते हैं, जहाँ मेरी माता के द्वारा कहा गया है वहीं पर रखा जाइए, रखिए। भरत, हंत अनुत्तर अनुत्तरम विहितम परंतु मम हस्ते निक्षिप्तं तव राज्यं चतुर्दश वर्षान्ते प्रतिग्रहीतुम इच्छामि। भरत कहते हैं, दुख है माता के द्वारा नहीं कहा गया है, परंतु मेरे हाथ में रखा हुआ आप अपना राज्य चौदह वर्ष के बाद मैं वापस देना चाहता हूँ। राम कहते हैं, एवं अस्तु, ठीक है, ऐसा ही हो। भरत, आर्य अन्यमपि वरम इच्छामि, आर्य दूसरा भी वरदान चाहता हूँ। रामः, वत्स किम इच्छसि किमहं ददामि। वो कहते हैं, वत्स क्या चाहते हो, मैं क्या दे सकता हूँ? भरत, पदो पदोपभुक्ते एते तव पादुके में प्रयच्छ। पैरों में पहनी हुई अपनी ये खड़ाऊ जो आपने पहनी है वो आप मुझे दे दीजिए। राम राम तथास्तु वत्स गृह्यताम। और राम कहते हैं, ऐसा ही हो वत्स, तुम इसको ग्रहण करो। तो बच्चों, इस तरह से आपने इस पाठ में देखा कि किस तरह भरत आकर अपने भाई राम से उनकी चरण पादुका ले जाते हैं। ये वर्णन उनके वनवा भगवान राम के वनवास का समय का है। तो इस तरह से बच्चों, अब आपको ये करना है, सबसे पहले तो इसके शब्दार्थ कॉपीज़ में लिख लेने हैं। फिर इसके बाद आपको सारा अभ्यास कार्य और प्रश्नोत्तर, पहले कोशिश करिए कि आप इसको स्वयं ही करें, और यदि न कर पाएँ तो इसको जो मैंने उत्तर लिखे हैं उसकी सहायता लीजिए और फिर अपनी कॉपीज़ में करिए। तो बच्चों, इस तरह से आज का ये पाठ समाप्त होता है। हम अगले वीडियो में एक नए पाठ के साथ आपसे फिर मिलेंगे। Thank you.